हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, लगातार आपको एक अच्छे से अच्छे शेयर यहां पर दिए जा रहे हैं और सारे शेयर या तो भाग रहे हैं या भाग थोड़े बहुत टाइम में यहाँ पर भागते हुए नजर आएंगे, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। और अगर हम यहाँ पर बात करें, आज दोबारा एक ऐसे शेयर से रिलेटेड बातें करूंगा जहां पर आपको अच्छे रिटर्न मिलते हुए नजर आएंगे। Ponni Sugars Erode Ltd, okay, लगभग three twenty four rupees nine percent share यहाँ पर ऊपर है, ओके। और मैं इसे काफ़ी टाइम से यहाँ पर ट्रैक कर रहा हूँ और हमारा जो हमने Whatsapp group ओपन किया है, ओके, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ओके। और ये शेयर तीन सौ तेरह रुपये पे जब यहाँ पर ब्रेकआउट हो रहा था, मैंने यहाँ पर अब उस Whatsapp group में इस शेयर से रिलेटेड डाल दिया है, ओके। क्या मेरे पास शेयर है, ओके, क्या एग्जैक्टली होने वाला है इस शेयर में और कहाँ पर ये शेयर के टारगेट नजर आते हैं, वो सब चीज़ों से रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा लास्ट तक बने रहिएगा। तो Ponni Sugars Erode की अगर हम बात करें तो देखिए, sugar sector ऑलरेडी स्टार्टिंग में काफी यहाँ पर फेम में था। बहुत सारे जो शुगर सेक्टर, जो स्टॉक है वो यहाँ पर बहुत भागते हुए नजर आ रहे थे, ओके, बट उनमें से बहुत सारे स्टॉक्स का अभी स्ट्रक्चर खराब हो चुका है। बट याद रखिए, हर एक शेयर का स्ट्रक्चर खराब नहीं होता। कुछ स्टॉक्स ऐसे भी रहते हैं जो भागे नहीं होते, बट उन्हें भागने के लिए केवल एक राह की जरूरत होती है, ओके, एक टाइम की जरूरत होती है। तो this is the very very अगर बात करो वेट, मोस्ट अवेटेड टाइम, जहां पर आप अगर एंट्री लेते हैं तो अच्छा पैसा बनेगा, बट बाई और सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। तो Ponni Erode Sugar की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम देखेंगे शुगर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कि शेषा पेपर, आपने शेषा पेपर का नाम सुना ही है, आ, उसका एक पार्ट है। And sugar factory and Erode have a capacity of लगभग पैंतीस सौ टन का यहाँ पर शुगर केन पर डे यहाँ पर and generated ninety megawatt of power भी बनाते हुए दिखाई देता है और इतना यहाँ पर शुगर भी यहाँ पर जनरेट होता हुआ दिखाई देता है। Okay, it demerge from the Ponni Sugar and Chemicals Limited in 2001, तो 2001 में यहाँ पर ये अलग भी होते हुए दिखाई दिए थे। और Erode sugar mill was set up in twelve twenty fifty T D T C D capacity के साथ यहाँ पर ये यहाँ पर इंस्टॉल किया गया था। तो ओवरऑल अगर बात करें कंपनी की, तो कंपनी यहाँ पर अच्छा नजर आता है, एक अच्छे ग्रुप से यहाँ पर रिलेट करता है। एज वेल एज अगर हम यहाँ पर देखा जाए शेषा पेपर, जो यहाँ पर शेषाशाही पेपर है, काफी बेहतरीन कंपनी है, उसका एक पार्ट कह लीजिए, या इनके पास ही इनके सबसे ज्यादा शेयर है, जो कि मैं अभी आके आपको दिखाऊंगा। तो हम यहाँ पर देखें कंपनी से रिलेटेड, तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिएगा तो आपको सब कुछ एग्जैक्टली पता चलती हुई नजर आएगी कि यहाँ पर क्या चलता हुआ नजर आ रहा है, इथेनॉल से रिलेटेड क्या काम होते हुए नजर आ रहे हैं और इसका फायदा इस कंपनी को कैसे मिलेगा। देखिए, डेट फ्री शेयर है, दो सौ अस्सी करोड़ रुपए के आसपास, टू सेवेंटी नाइन करोड़ रुपीस के आसपास का मार्केट कैप है। मींस व्हाट मींस ये है कि अगेन माइक्रो कैप कंपनी है। जब मैं ऐसी कंपनी से रिलेटेड अगर शेयर बताता हूँ तो इस तरीके से ही भागेंगे और जब गिरेंगे तो इसी तरीके से भागेंगे, गिरते हुए भी नजर आएंगे। तो रिस्क याद रखिए आपको अपने एपेटाइट के हिसाब से लेनी है। थ्री फोर्टी टू रुपीज का हाई लगाया, ओके, तीन सौ चौबीस रुपए पे ये शेयर अभी यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ और पॉइंट देखोगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगी किसी तरीके की प्लेजिंग भी नहीं है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो 2005 में ये शेयर आया था, एक हाई लगा, लगाया था यहाँ पर 2013 में, उसके बाद से गिरावट, कंसोलिडेशन और दोबारा शेयर उस रेंज में यहाँ पर जाता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर बात करें शेयर की तो यहाँ पर देखिए कंपनी ने अभी जो क्वार्टर के रिजल्ट आए हाईएस्ट एवर एक तो सेल्स आई है। इसके अलावा यहाँ पर मार्जिन की बात करें, क्वार्टरली बेसिस पे मार्जिन बेकार है, बट मुझे आने वाले टाइम में मार्जिन अच्छे खासे नजर आते हैं और तब तक ये शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। इसके अलावा नेट प्रॉफिट की बात करें, 22 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट है जो क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे अच्छा खासा नजर आता है। ओके, तो यहाँ पर अगले क्वार्टर के रिजल्ट मोस्ट अवेटेड और मोस्ट जिसे कहते हैं ना, ज्यादा लोग यहाँ पर नजरें बना के रखेंगे, इस तरीके के रिजल्ट होते हुए नजर आएंगे। ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस देख सकते हैं किस तरीके की परफॉर्मेंस है, हाईएस्ट एवर सेल्स आ रही है और हाईएस्ट एवर ही यहाँ पर प्रॉफिट आते हुए जनरेट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के पास अच्छे खासे रिजर्व्स है 460 करोड़ के, किसी तरीके की बोरिंग नहीं है, ये एक पॉजिटिव न्यूज है। वर्किंग प्रोग्रेस में 3 करोड़ रुपए लगा रखे हैं, दो सौ अट्ठावन करोड़ का यहाँ पर कंपनी का इन्वेस्टमेंट है। और कैश की बात करें तो यहाँ पर 44 करोड़ रुपीस का कैश पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर सारी की सारी पॉजिटिव चीजें यहाँ पर दिखाई देती है। जब सारी की सारी पॉजिटिव चीजें दिखाई दे रही हो, प्लस में चार्ट में वो तड़का नजर आता हो, तो ऐसे शेयर को अलग नहीं करते, पास रखते हैं। और यहाँ पर देखिए इस पर्टिकुलर ईयर में जो डिविडेंड दिया गया है पांच रुपए पचास पैसे का, मतलब हाईएस्ट एवर यहाँ पर डिविडेंड दिया गया है। और जब कंपनी हाईएस्ट एवर डिविडेंड देती है तो इससे समझ जाइए कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, क्योंकि जब तक कंपनी का पैसे नहीं होंगे ऑब्वियस सी बात है आपको डिविडेंड कहाँ से देगी। प्रमोटर्स की होल्डिंग 42.36 है और यहाँ पर शेषशाही पेपर इनका बोर्ड, बोर्ड है आ, या कह सकते हैं मैनेजमेंट में है, 27.45% की यहाँ पर इनके पास होल्डिंग है। इसके अलावा कुछ और इन्वेस्टमेंट है उनकी होल्डिंग है। एफ I के पास 23, तो यहाँ पर देखिए एफ I लगातार हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, 19 से 23 करी है, तो आपको चीजें यहाँ पर समझनी होगी। डी I S की बात करें, डी I S ने वो हिस्सेदारी यहाँ पर कम करी है। पहले डी I S की बात करें तो यहाँ पर हुआ करते थे ये वेदरबिट यूनिवर्सिटी अत्यंत ये ओके, और ये यहाँ पर आ गए एक्चुअली, कोई यहाँ पर चेंजेस नहीं हुआ है, बस एफ I से डी I, D I से एफ I में चले गए, तो एज इट इज बने हुए हैं। पब्लिक की बात करें, पब्लिक के पास 34.39% के शेयर है, जो कि यहाँ पर क्या कंटिन्यूअस बेसिस पे थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पर कम होते हुए नजर आ रहे हैं। तो मैं इस पर्टिकुलर शेयर में क्या हूँ, बहुत ज्यादा एग्रेसिवली यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, कंपनी यहाँ पर मुझे पसंद आ रही है और हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं चार्ट से रिलेटेड, और यहाँ पर बहुत सारी चीजें हम एनालाइज करेंगे। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा और वीडियोस को देखें, LIKE करें, कमेंट करें, SHARE करें, क्योंकि अगर आप देखेंगे आ, काफी सारे बड़े लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं धीरे धीरे करके। आ, आपको नाम नहीं बताना चाहूंगा, बट आप यहाँ पर देखिए जो वीडियोस को जुड़िए, हमारे WhatsApp group के साथ जुड़िए, ओके, हमारे कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप हमारे कोर्स को ज्वाइन करते हैं, जो कि यहाँ पर कौन सा कोर्स है, यहाँ पर आपको सिखाया जा रहा है basics to advance technical fundamental, सब कुछ यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। इस कोर्स को करने के बाद आपको स्टॉक मार्केट में किसी तरीके की कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ओके। और सबसे बेस्ट और सबसे चीप यहाँ पर स्टॉक्स है, ताकि हर कोई यहाँ पर कर पाए। और एक बार इसे कोर्स को कर लिया तो अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हुए नजर आएंगे। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven पे कॉन्टैक्ट करिए। और जो हमारे कोर्स को यहाँ पर ज्वाइन करेगा 50% ऑफ है उसे किसमें, WhatsApp group की फी में, ओके। जो पर मंथ यहाँ पर चार्ज है उसमें 50% फ्लैट हमेशा के लिए रहने वाला है। तो हम बात करते हैं यहाँ पर किससे रिलेटेड, पॉनिश रोड से रिलेटेड। तो देखिए शेयर बार बार कोशिश कर रहा है यहाँ पर ऊपर जाने की, यहाँ पर कोशिश करी फेल हो गया, यहाँ पर कोशिश करी फिर फेल हो गया, यहाँ पर कोशिश करी फोइल फेल हो गया। एक टेनिस बॉल देखिए आपने, टेनिस बॉल क्या करती है, टेनिस बॉल उछलती है फिर गिरती है, फिर उछलती है फिर गिरती है, और इसकी जो स्पीड है गिरने की वो धीरे धीरे कम होती जाती है। तो यहाँ पर इस जो प्रक्रिया को जो हम कहते हैं, इस प्रोसेस को, उसे टेनिस बॉल रिएक्शन कहते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो चीजें पहले यहाँ पर गिरी थी, फिर इसके बाद यहाँ पर गिरती हुई नजर आई, फिर यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या धीरे धीरे यहाँ पर जो इसकी गिरावट है वो कम होती हुई नजर आ रही है, ओके। यहाँ पर देखोगे और गिरावट कम होती हुई नजर आ रही है। तो अब ये क्या है, मैं वेट कर रहा था, नजरों में ये काफी दिन से था, बट वेट कर रहा था कि एक बार ये अपने जो लेवल्स है इन लेवल्स को यहाँ पर निकाले। इस लेवल्स को इसने आज निकाला है सक्सेसफुली और यहाँ पर बीट करता हुआ नजर आया है। तो यहाँ पर हो सकता है एक आध दिन यहाँ पर कम वॉल्यूम हो, कम यहाँ पर चीजें नीचे आए, बट उसमें याद रखिए ये शेयर तेजी पकड़ता हुआ नजर आएगा। तो सबसे पहले टारगेट 17% के आपके बनते हुए नजर आ रहे हैं मुझे, जो ये टारगेट है फिलहाल के। और उसके बाद अगर मैं बात करूं वीकली बेसिस पे, तो वीकली बेसिस पे जो इसके हाईएस्ट एवर कभी यहाँ पर टारगेट हुआ करते थे थ्री फोर यहाँ पर, तो वो टारगेट भी आपके अचीव होते हुए नजर आएंगे। तो कहने का मतलब क्या है कि 30% के भी टारगेट और चीजें रुकने नहीं वाली। क्यों नहीं रुकने वाली? क्योंकि अगले क्वार्टर के रिजल्ट और अच्छे आने हैं। तो I am expecting that कि यहाँ पर जो रिजल्ट जो अगले क्वार्टर मतलब 3 से 6 5 महीने के अंदर अंदर ये शेयर 500 रुपए को एटलीस्ट यहाँ पर टच करने वाला है। और अगर ये शेयर 500 रुपए को टच करता है तो ये शेयर के जो यहाँ पर 55% के रिटर्न बनते हुए नजर आते हैं। क्या शेयर बेकार है? बिल्कुल भी नहीं। फंडामेंटल्स दिखाती है, डेट फ्री शेयर है, बेहतरीन नंबर्स आते हुए दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर टेक्निकल, जो टेक्निकल्स में चीज देखनी चाहिए, stage two वाली, वो stage टू यहाँ पर बनता हुआ मुझे नजर आ रहा है। ओके, वो कैसे पता लगाते हैं उसके लिए आप यहाँ पर कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए। ओके, आपको ऐसी ऐसी चीजें यहाँ पर पता चलेगी जो किसी ने आज तक आपको नहीं बताई होगी, और उसे करने के बाद आप परफेक्ट हो, मास्टर जो हम कह रहे हैं ना यहाँ पर कि मास्टर इन स्टॉक मार्केट, तो मास्टर इन स्टॉक मार्केट बनते हुए नजर आएंगे। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह के वीडियो मिलते रहे। Double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबर में से किसी पे भी कॉन्टैक्ट करिए। Thank you so much, God bless.